भारतिय सम्विधान को स्वरूप देने वाले डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर का जन्म 14 अप्रेल 1891 को मध्य प्रदेश के एक छोटे से गाउं में हुआ था भीमराव अम्बेडकर जी के पिता का नाम राम जी, मालो जी, सक्पाल और माता का नाम भीमा बाई था भीमराव अम्बेडकर का जन्म महार जाती में हुआ था जिसे लोग अच्छूत और बेहद निचला वर्ग मानते थे बच्पन में भीमराव अंबेडकर के परिवार के साथ सामाजिक और आर्थिक रूप से गहरा भेदबाव किया गया भीमराव अंबेडकर जी के पूरवज लंबे समय तक ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी की सेना में कारे करते थे उनके पिताव ब्रिटिश भारतिय सेना की मौव छावनी में सेवा में थे एक लंबे समय से इनका परिवार अंग्रेजों की सेवा में तक पर था अंबेडकर जी ने सन 1919 में पुनर विवा किया और परिवार के साथ मुंबई चले गए भीमराव अंबेडकर एलफिंस्टोन रोड पर इस्थित गवर्मेंट हाई स्कूल के पहले अच्छूत चात्र बने पढ़ाई में अपने उतकरष्ट प्रदर्शन के बाद भी भीमराव अंबेडकर को सुयम के साथ हो रहे अलगाव और भेदभाव से बहुत दुख होता था सन 1960 में मेटरिक परिक्षा पास करने के बाद भीमराव अंबेडकर ने मुंबई विश्विध्याले में प्रवेश्ट लिया और इस तरह वह भारतिय महाविध्याले में प्रवेश लेने वाले पहले दलित बन गए मेटरिक परिक्षा पास करना उस समय बहुत बड़ी सफलता मानी जाती थी और एक अच्छूत का मेटरिक परिक्षा पास करना उस समय के लियाद से आश्चर जनक था इसी कारण उनकी इस सफलता से पूरे समाज में खुशी की लहर दोड़ गई मैट्रिक परिक्षा पास होने पर उनका एक सार्वजनिक समारों में सम्मान किया गया इसी समारों में उनके एक सिक्षक कृष्णा जी अर्जुन कैसुलकर ने उन्हें अपनी लिखी हुई पुस्तक गौतम बुद्ध की जीवनी भेंट की गौतम बुद्ध की जीवनी पढ़ने के बाद से भीम राव अंबेडकर का जुकाओ बौत धर्म की सिक्षा की ओर होने लगा 31 जनवरी 1920 को अंबेडकर जी ने एक सापताहिक अकभार मूक नायक शुरू किया 1924 में बाबा साहिब ने दलितों को समाज में अन्यवर्गों के बराबर इस्थान दिलाने के लिए बहिश्क्रत हितकारणी सभा की स्थापना की 1932 को गांधी जी और अंबेडकर जी के बीच एक संधी हुई जो पूना संधी के नाम से जानी जाती है अगस्त 1936 में स्वतंत्र लेवर्ग पार्टी की स्थापना भीमराव अंबेडकर जी के द्वारा की गई 1937 में डॉक्टर अंबेडकर ने कौंकन छेत्र में पट्टे दाली को खत्म करने के लिए विदेयक पास करवाया कौंग्रेस पार्टी और स्थाथ आंदोलन में भीमराव अंबेडकर जी के द्वारा सक्तिय रूप से भाग लिया गया उनके नेतरत्व और उनके ग्यान को देखते हुए जब संविधान सभा का गठन हुआ तब भीम राव अंबेडकर जी को संविधान सभा की प्रारूप समीती का अध्यक्ष बनाया गया एवं डॉक्टर राजिंद प्रसाद संविधान सभा के अध्यक्ष चुने गए फरवरी 1948 को अंबेडकर जी ने संविधान का प्रारूप प्रस्तूत किया और उस प्रारूप को 26 जनवरी 1949 को लागू किया गया जब भारत में सरकार बनी तब डॉक्टर अंबेडकर कानून मंतरी के पत पर आसीन हुए लेकिन 1951 में डॉक्टर अंबेडकर ने कानून मंतरी के पत से त्याक पत्र दे दिया डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने अपने जीवन काल में अपने दर्शन शास्त्र एवं अनुभव से लोगों को अवगत कराने हैतू कई पुस्तकें लिखी जो आज भी भारतिय समाज और हम सभी भारतियों का मार्क दर्शन कर रही है इन किताबों में से प्रमुक किताबे हैं भीमराव अंबेडकर जी की लिही गई ये पुस्तकें आज भी पुस्तकालायों में एवं डिजिटल प्लेटफॉर्म पर मौजूद है यदि आप चाहें तो उनकी वह पुस्तकें आज भी पढ़ सकते हैं और उनके दर्शन शास्त्र से अवगत हो सकते हैं आप में से कई दर्शक ऐसे होंगे जो अपने विचार लोगों के साथ साजा करना चाहते हैं एवं अपनी किसी भी प्रकार की पुस्तकें प्रकाशित करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक कीजिए और गूगल फॉर्म भरिये फॉर्म सब्मिट होने के बाद पुस्तक प्रकाशक की और से आपको संपर्क किया जाएगा और प्रकाशन की साही जानकारी दी जाएगी आपकी पुस्तक को दुनिया के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म गूगल प्ले स्टोर और गूगल प्ले बुक्स पर प्रकाशित किया जाएगा यदि आप अपनी कवीता, कहानी, उपन्यास, लेख या अन्य किसी विधा की पुस्तक प्रकाशित करने के इच्छुक हैं या प्रकाशन से संबंदित जानकारी चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दीकई लिंग पर क्लिक करके गूगल फॉर्म जरूर भरें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने छुगा छूत असिक्षा, अंधविश्वास के साथ-साथ सामाजिक, राजनीतिक एवं आर्थिक विशमता को सबसे बड़ी बुराई के रूप में प्रस्तूत किया डॉक्टर अंबेडकर जी ने वन वेवस्था और सामाजिक भेदवाव के खिलाफ भारतिय समाज में संगर्श करते हुए निराश होकर अपना धर्म छोड़ दिया और 1956 में लाखों समर्थकों के साथ बौध धर्म सुईकार किया इसी वर्ष 6 दिसंबर 1956 को 63 साल की उम्र में भारत के सम्विधान को उसका प्रारूप देने वाले डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का निधन हो गया झाल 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 झाल